नमस्कार दोस्तों, Vandna's kitchen में आप सबका स्वागत है। आज हम Navratri vrat ke liye sabudana का namkin बनाएंगे। ये namkin बहुत ही हेल्दी और न्यूट्रिशन से भरपूर है और इसमें फाइबर की मात्रा भी भरपूर मात्रा में होती है। आप इस namkin को बनाकर एक बार रख लीजिए और पूरे नवरात्रि फिर आपको ये namkin बनाने की ज़रूरत नहीं, आप इसे ही इस्तेमाल कर सकते हैं। namkin बनाने के लिए ये डेढ़ कप मैंने Sabudana लिया है और आधी कटोरी ये मैंने ली है Mungaphali और आधी ही कटोरी मैंने बादाम लिए हैं। अगर आप इनकी जगह पर किसी और ड्राई फ्रूट का इस्तेमाल करना चाहें तो कर सकते हैं। बाकी मसाले जब मैं namkin बना लूँगी तो उसमें बाद में ऐड कर दूँगी। दो चम्मच के करीब मैं साबूदाने में पानी डाल दूँगी और पानी डालकर अच्छी तरह से मिक्स करके पाँच मिनट के लिए मैं इसे छोड़ दूँगी ताकि Sabudana अच्छी तरह से फूल जाए। साबूदाने को इस तरह रखे हुए पाँच मिनट बीत चुके हैं, तो अभी हम साबूदाने का namkin बनाना स्टार्ट करते हैं। namkin बनाने के लिए पैन में आप मनपसंद Cooking oil डालकर अच्छी तरह से उसे गर्म कर लीजिए। ऑयल हमारा अच्छी तरह से गर्म हुआ है या नहीं, एक दाना साबूदाने का डालकर हम चेक करेंगे। तो देखिए ऑयल हमारा अच्छी तरह से गर्म हो गया है। अभी हम Cooking oil में Sabudana डाल देंगे। जब भी आपको Sabudana डालना है तो उसे इस तरह से फैलाकर ही डालें। एक ही जगह पर साबूदाने को इकट्ठा करके ना डालें, नहीं तो वो आपस में चिपकने लगता है। गैस का फ्लेम हम लो ही रखेंगे। लो फ्लेम पे ही हमने कम से कम पाँच मिनट तक साबूदाने को फ्राई करना है। अगर गैस का फ्लेम हाई रहेगा ना तो वो ऊपर से तो पक जाएगा, लेकिन भीतर से वो पकेगा नहीं। साबूदाने को हमने क्रिस्पी होने तक फ्राई करना है और साबूदाने को हम लगातार इस तरह हिलाते हुए फ्राई करेंगे। एक ही जगह पर इकट्ठे रखकर हमने फ्राई नहीं करना। साबूदाने को इस तरह फ्राई होते हुए पाँच मिनट से ज़्यादा का वक्त हो गया है। अभी हम एक पीस निकाल कर चेक कर लेते हैं कि Sabudana हमारा क्रिस्पी हुआ है या नहीं। अभी हम इसको तोड़कर देख लेते हैं। देखिए Sabudana काफ़ी क्रिस्पी हो गया है। Sabudana हमारा फ्राई होके तैयार हो गया है। तो अभी हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। और देखिए प्लेट में इस तरह से टिश्यू पेपर रखकर उसमें हम Sabudana निकाल लेंगे ताकि साबूदाने में जो कुछ भी कोई एक्स्ट्रा ऑयल वगैरह होगा वो इसके ऊपर निकल जाएगा। सारे ही साबूदाने को हमने इस तरह से प्लेट में निकाल लेना है। और एक दफ़ा फिर से देखिए बाकी बचे साबूदाने को भी हमने उसी तरह से फैलाते हुए ऑयल में डाल देंगे ताकि साबूदाने के जो दाने हैं वो आपस में चिपके नहीं। और सारे ही साबूदाने को हमने इस तरह से फ्राई कर लिया है।
और उसी बचे हुए Cooking oil में हम मूंगफली डालकर लगातार उसे हिलाते हुए क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। मूंगफली हमारी फ्राई होकर बढ़िया क्रिस्पी तैयार हो गई है। तो अभी हम मूंगफली को एक प्लेट में निकाल लेंगे और अभी हम उसी ऑयल में बादाम डाल देंगे और बादाम को भी हमने लगातार हिलाते हुए क्रिस्पी होने तक फ्राई करना है। बादाम हमारे फ्राई होकर बढ़िया क्रिस्पी तैयार हो गए हैं। तो अभी हम बादामों को एक प्लेट में निकाल लेंगे। सारे ही सामान को जो भी हमने फ्राई किया है सभी को थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद हम इसका नमकीन तैयार करेंगे। फ्राई किया हुआ Sabudana अब हमारा ठंडा हो गया है और जो हमने बादाम और मूंगफली फ्राई की थी अभी हम उसको भी देख लेते हैं। देखिए वो भी हल्की सी ठंडी हो गई है। साबूदाने का नमकीन तैयार करने के लिए देखिए ये मैंने एक बड़ा बाउल लिया है। तो अभी मैंने साबूदाने को इस बाउल में डाल लिया है। अभी मैं साबूदाने में फ्राई कर रखे रखी हुई मूंगफली और बादाम वो डाल दूंगी। अगर आप इसमें सौगी या फिर कुछ और ड्राई फ्रूट ऐड करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। और अभी मैं इस नमकीन में नमक डाल दूंगी। एक चमचा ये मैंने Sedha namak लिया है, क्योंकि ये नमकीन मैं Navratri vrat के लिए तैयार कर रही हूँ, तो Navratri vrat में Sedha namak का ही इस्तेमाल किया जाता है। और आधा चम्मच ये मैंने Kali mirch powder लिया है। ये Kali mirch powder मैंने घर में ही तैयार किया है। इसे हम नमकीन में डाल देंगे, इससे नमकीन का टेस्ट बहुत बढ़ जाएगा। और सभी को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि नमक और काली मिर्च सभी में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए और सारे साबूदाने के ऊपर अच्छी तरह से लग जाए। देखिए अगर नमक और Kali mirch powder जो हमने डाला है वो साबूदाने में इस तरह मिक्स करने से अच्छी तरह से नहीं मिक्स हो रहा है, तो एक और तरीका है। देखिए मैंने इसे इस तरह एक पॉलीथीन के लिफाफे में डाल दिया है। इस तरह आप इसे एक पॉलीथीन में डाल लें और उस पॉलीथीन के लिफाफे में हवा भर के उसे ऊपर से इस तरह टाइट करके या तो बांध दें किसी धागे से या रबड़ बैंड से, या आप हाथों से भी अच्छी तरह से पकड़ लें टाइट करके, और इस तरह से उसे लगातार तीन से चार मिनट हिलाते हुए अच्छी तरह से नमकीन को मिक्स कर लें। इस तरह करने से नमकीन आपका जो उसमें नमक और मिर्च है वो अच्छी तरह से साबूदाने में पूरा मिक्स हो जाएगा। और अभी हम फिर से साबूदाने को बाउल में निकाल लेंगे। अगर आप इसे किसी एयर टाइट कंटेनर में डालना चाहें तो उसमें डाल सकते हैं।
या आप किसी जिपलॉक पाउच में डालकर रखना चाहें ताकि इसमें कोई मॉइस्चर ना लगे तो उसमें भी डालकर रख सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी, हेल्दी और पौष्टिक गुणों से भरपूर नवरात्रि स्पेशल साबूदाने का नमकीन हमारा बनकर तैयार हो गया है। अगर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें कोई ड्राई फ्रूट कम या ज़्यादा डालना चाहें तो वो भी डाल सकते हैं। अगर आप इस Sabudana namkin को बिना Navratri vrat के बनाकर खाना चाहें तो वो भी खा सकते हैं। ये नमकीन खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत ही हेल्दी भी होता है। आप इस Sabudana namkin को एक बार बनाकर स्टोर करके रख लें और पूरी नवरात्रि आप इसका नौ दिनों तक इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस नमकीन को बनाने की recipe भी बहुत ही इजी है और इसे बनाने में बहुत ही कम इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल होता है। एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें, बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएँ ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।